हेलो गाइस, मेरा नाम है गुलाम गौस, आप देख रहे हैं Tech Simple. तो आज हम unboxing करेंगे sony ZV-E10 का, जो काफ़ी अच्छा कैमरा है यूट्यूबर्स के लिए। और ये कैमरा को आपको परचेज करना है तो लिंक है डिस्क्रिप्शन में, वहां से आप परचेज कर सकते हैं। तो बहुत रिसर्च करने के बाद हमने जो है सोनी के कैमरा को परचेज करना पसंद किया है। और इसका जो मॉडल नंबर है वो sony ZV-E10 है। बहुत सारी चीज़ इस video में देखने के लिए मिलेगा, सैम्पल्स मिलेगा यूट्यूबर्स के लिए कैसा ये परफॉर्म करेगा इसके बारे में भी बात करेंगे। और फिलहाल जो ये कैमरा से अभी शूट हो रहा है, इसी कैमरा से शूट हो रहा है, sony ZV-E10 से शूट हो रहा है। और ये 4K में रिकॉर्डिंग कर रहे हैं हम। ये एक किट लेंस है, अभी इसमें प्राइम लेंस भी हम लगा करके देखेंगे, दोनों का डिफरेंस हम देखेंगे कि दोनों में कितना ज़्यादा डिफरेंस है और बैकग्राउंड ब्लर कितना करता है। आउटडोर का भी सैंपल दिखाएंगे, video को पूरा देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे आपको सोनी कैमरा का बॉक्स मिल जाता है, जिसमें यहाँ पे कैमरा का फोटो भी आप देख सकते हैं। यहाँ पे sony ZV-E10 side में देखने के लिए मिलता है, अपोजिट साइड में आपको अल्फा का लोगो मिल जाएगा। यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग डिटेल्स है जो आप पॉज करके पढ़ सकते हैं। और यहाँ पे प्राइस भी आपको देखने के लिए मिलता है। दो साल का इसमें वारंटी मिल जाता है, चौंसठ जीबी का मेमोरी कार्ड भी मिलता है साथ में। इस कैमरे के साथ हमने प्राइम लेंस लेना पसंद किया था, किट लेंस को हमने छोड़ दिया था। और प्राइम लेंस जो है साढ़े बाईस हज़ार का, यानी बाईस हज़ार पाँच सौ का मुझे पड़ा था। और बाद में मुझे पता चला कि बिना किट लेंस के इसमें काम नहीं चलने वाला है, तो हमने फिर किट लेंस का पता किया, तो वहाँ पे किट लेंस का जो प्राइस था वो करीब करीब बीस हज़ार के आसपास था। तो फिर मैंने अपने दोस्त से जो है किट लेंस दस हज़ार के प्राइस में ले लिया, जो कि नया ही किट लेंस था उसके पास में। तो मुझे किट लेंस भी और प्राइम लेंस दोनों मेरे पास आ गया। आप अगर परचेज करोगे तो किट लेंस को ज़रूर ऐड करके परचेज करना, आपको नौ हज़ार के आसपास किट लेंस पड़ेगा नया। अगर किट लेंस ऐड नहीं करेंगे तो बहुत बड़ा प्रॉब्लम में आप आ सकते हैं, आपको ज़्यादा पे करना पड़ सकता है। तो चलिए हम बॉक्स को ओपन करते हैं और देखते हैं कि sony ZV-E10 का बॉक्स में मुझे क्या क्या मिलता है। तो जैसे ही ओपन करेंगे यहाँ पे आपको मेमोरी कार्ड मिल जाता है, जो चौंसठ जी बी का मेमोरी कार्ड है। और इसका जो रीड स्पीड है वो है दो सौ सत्तर एम बी पर सेकंड और राइट स्पीड जो है वो है सत्तर एम बी पर सेकंड है, जो कि काफ़ी अच्छा मेमोरी कार्ड है। उसके बाद यहाँ पे बहुत सारा ज़मीन के कागजात के जैसा कागजात आपको मिलता है, इसकी कोई काम नहीं है, हम आपको बताएंगे video में क्या करना है नहीं करना है। यहाँ पे काफ़ी अच्छा पैकेजिंग के साथ में आपको कैमरा देखने के लिए मिल जाता है। और सबसे बड़ा बात है कि डी एस एल आर कैमरा से अगर कंपेयर करेंगे इसको तो आपको बहुत ही ज़बरदस्त लुक्स ये दे देगा, क्योंकि आप डी एस एल आर कैमरा अगर देखेंगे तो थोड़ा सा बल्कि और हेवी रहता है, अजीब टाइप का डिज़ाइन लगता है, लेकिन यहाँ पे इसका जो डिज़ाइन है वो आपको काफ़ी इंप्रेस कर देगा, बहुत क्यूट लगता है एकदम ये। तो बाकी वो अपना चॉइस है, लेकिन मुझे ये अच्छा लगता है। बैटरी की बात करें तो यहाँ पे आपको एक हज़ार बीस एम एच का बैटरी मिल जाता है, एक पावर केबल मिल जाता है और इसका एक चार्जर भी मिल जाता है जिसको आप इसमें लगा करके चार्ज कर सकते हैं इसको, और बाद में उसको टाइप सी लगा करके इसको चार्ज कर सकते हैं। लेकिन आप डायरेक्ट मोबाइल फ़ोन को जो है दस वाट के चार्जर उससे भी इसको चार्ज कर सकते हैं, हम उसी से चार्ज करते हैं इसको। और यहाँ पे आपको एक विंड स्क्रीन मिल जाता है जो हवा को रोकने के काम आता है और साउंड को अच्छा करके देगा ये। यहाँ पे एक स्ट्रैप मिल जाता है जिसमें सोनी का लोगो है। बाकी यहाँ पे बॉक्स में कुछ नहीं है, पूरा खाली कर दिया हमने। एक बैग भी मिलता है सोनी की तरफ से जो काफ़ी अच्छा क्वालिटी का बैग है। इसमें काफ़ी आसानी से आप कैमरा रख सकते हैं, डेटा केबल रख सकते हैं, बैटरी रख सकते हैं, जो भी कैमरा का एसेसरी है इसमें आ जाएगा। तो ये है sony alpha zv e10 जो काफ़ी अच्छा लगता है देखने में। और चलिए इसका हम पोर्ट्स वगैरह की बात कर लेते हैं। तो पीछे के साइड में यहाँ पे आप बैटरी लगा सकते हैं और बैटरी के ठीक बगल में आप एक मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं जो कि लगभग दो सौ छप्पन जी बी का मेमोरी कार्ड मैक्सिमम आप इसमें लगा सकते हैं, लेकिन फिलहाल इसमें आपको चौंसठ जी बी का मेमोरी कार्ड देखने के लिए मिलता है। ऊपर के साइड की बात करें तो यहाँ से आप डीफोकस को ऑन कर, ऑन ऑफ कर सकते हैं, यहाँ से आप फोटो ले सकते हैं, यहाँ से आप जूम कर सकते हैं, यहाँ से डायरेक्ट आप रिकॉर्डिंग कर सकते हैं और यहाँ से आपको ऑन ऑफ करने का ऑप्शन मिल जाता है। और ये रहा आपका प्रोग्राम मोड, मूवी मोड और स्लो मोशन मोड जो एक ही बटन में है। जो एस एंड क्यू जो मोड है वो है स्लो मोशन आपका। नीचे के साइड में आपको ट्राइपॉड का माउंट मिल जाता है जो काफ़ी आसानी से आप सेट कर सकते हैं उसको, और काफ़ी अच्छा आपको बिल्ड क्वालिटी इसमें देखने के लिए मिलता है। स्ट्रेप लगाने का भी दोनों साइड से जो है स्टील का आपको देखने के लिए मिल जाएगा। लेफ्ट साइड में यहाँ पे आपको माइक लगाने का ऑप्शन मिल जाता है और नीचे के साइड में अगर ओपन करेंगे तो यहाँ पे आपको type C micro H D M I port मिल जाता है। उसके बाद यहाँ पे आपको ऑक्स मिल जाता है जिसमें आप स्पीकर वगैरह को कनेक्ट करके काफ़ी आसानी से अपने ऑडियो को सुन सकते हैं या आप ईयरफोन भी लगा करके सुन सकते हैं।
हेलो गाइस, मेरा नाम है गुलाम गौस, आप देख रहे हैं Tech Simple. तो ये जो सैंपल आप देख रहे हैं ये हम एचडी में रिकॉर्डिंग कर रहे हैं।
आगे के साइड में सोनी के ठीक नीचे के साइड में आपको एक इंडिकेटर मिल जाता है। जब आप रिकॉर्डिंग करेंगे तो यहाँ पे रेड कलर का लाइट ऑन हो जाएगा और जैसे ही इसको ओपन करेंगे तो यहाँ पे आपको 24 मेगापिक्सल का सेंसर मिल जाता है जो 24.2 मेगापिक्सल का एपीएस सेंसर है। तो लेंस लगाने के लिए लेंस पे जो वाइट कलर का डॉट है और जो कैमरा पे वाइट कलर का डॉट है, दोनों को एक साथ मिलाने के बाद इसको कुछ इस तरह से आप फिक्स कर लेंगे। थोड़ा सा शुरू शुरू में टाइट रहता है लेकिन बाद में ढीला हो जाता है, मतलब अच्छे से सेट हो जाएगा बाद में। तो देखिए लुक्स वाइज और कॉम्पैक्ट साइज के हिसाब से अगर देखा जाए तो डीएसएलआर से मुझे काफ़ी अच्छा लगा है ये मिररलेस कैमरा सोनी का, और कहीं पे भी काफ़ी आसानी से आप इसको ले जा सकते हैं, वेट भी काफ़ी कम है इसका। तो देखिए सबसे पहले ये किस तरह से ऑपरेट होता है और कौन सा बटन का क्या फंक्शन है ये जानना बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ पे प्ले वाले बटन को जैसे आप प्रेस करोगे तो जितने भी इसमें फ़ोटो रहेगा वो सब सारा आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा। जैसे कि फ़ोटो, वीडियोज़ जितना भी रहेगा वो प्ले बटन में रहेगा। और ये जो गोल्ड कलर का बटन देख रहे हो अप डाउन लेफ्ट राइट, ये आपको पता है क्या होता है इससे, मतलब आगे पीछे ऊपर नीचे जाना हो तो ये काम आता है। ऊपर जो अपर्चर का बटन है उससे भी आप फोटो को लेफ्ट राइट कर सकते हैं। तो अगर डिलीट करना हो कोई फोटो तो सिंपली आपको डिलीट पे प्रेस करना है और मतलब डिलीट जो है रेड पे आ जाना चाहिए, उसके बाद उसको कंटिन्यू प्रेस कर दीजिए, वो डिलीट हो जाएगा। डिलीट बटन का एक और फंक्शन है कि यहाँ पे प्रोडक्ट शोकेस का ऑन ऑफ कर सकते हैं आप। तो ये फीचर्स को आगे हम बताएंगे इसमें क्या होता है। डायरेक्ट कैमरा ऑन रहेगा तो आप अगर लेफ्ट वाले बटन को प्रेस करेंगे तो यहाँ पे शूटिंग मोड जो है किस तरह से रहेगा, जैसे कि उसमें आप सिंगल शूट कर सकते हैं, उसके बाद में टाइमर लगा सकते हैं। ये सारे फंक्शन आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। तो नीचे वाले बटन को आप अगर प्रेस करते हैं तो वहाँ से आप एक्सपोजर को प्लस कर सकते हैं, माइनस कर सकते हैं, जिसमें आपको लगता है कि लाइट का कंडीशन कम है तो एक्सपोजर को प्लस करेंगे, लाइट का कंडीशन आपको लगता है कि ज़्यादा है तो वहाँ पे आप माइनस करेंगे। राइट साइड वाले को प्रेस करेंगे तो यहाँ पे आप आईएसओ को सेट कर सकते हैं, जैसे कि अभी ऑटो पे है, आप इसको मैक्सिमम जो है इक्यावन हज़ार तक आईएसओ को ले जा सकते हैं। ऊपर के साइड अगर आप प्रेस करेंगे तो डिस्प्ले बटन यहाँ पे ऑन हो जाता है, जैसे कि डिस्प्ले में बहुत सारे डिटेल्स दिखाएगा कि आपका अपर्चर क्या है, आपका आईएसओ का है, आपका एक्सपोजर क्या है, जितने भी डिटेल्स रहते हैं वो सारे डिस्प्ले में होता है। ये तरह तरह के जिस तरह से आप डिस्प्ले को प्रेस करेंगे उसी तरह से अलग अलग फीचर्स डिस्प्ले पे आते जाएगा। यही डिस्प्ले को जब आप किसी फ़ोटो पे क्लिक करेंगे तो उस फोटो का पूरा डिटेल शो करेगा कि कितना बज के कितना मिनट में आपने इसको लिया है, कौन सा डेट में लिया है, कितना अपर्चर पे लिया है, कितना आईएसओ था, कितना वाइट बैलेंस था, जितने भी डिटेल्स है उस फोटो पे क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पे शो करने लगेगा। फंक्शन वाले बटन को यहाँ पे क्लिक करेंगे तो जितना भी यहाँ पे ऑप्शन है वो शो करने लगता है। जैसे कि यहाँ पे सबसे पहले ड्राइव मोड आपको देखने के लिए मिल जाता है, जो हमने पहले बता दिया है। दूसरा नंबर जो मोड है वो है फोकस मोड, और फोकस मोड में बहुत सारा मोड है, जैसे कि single auto focus mode, auto focus mode, continuous auto focus, digital manual focus और मैनुअल फोकस। ये सारा फोकस आपको यहीं पे देखने के लिए मिल जाता है। इसमें आपको आई ट्रैकिंग और आई फोकस भी देखने के लिए मिलता है, जो सेटिंग से ऑन करना पड़ता है। थर्ड नंबर बात करें तो थर्ड नंबर में यहाँ पे फोकस एरिया है कि आप कितना एरिया को एक बार में फोकस करना चाहते हैं। जितना ज़्यादा वाइड रखेंगे उतना ज़्यादा जो है फोकस एरिया को ये कैप्चर करेगा और मैक्सिमम फोकस अपना इस्तेमाल करेगा ये। फोर्थ नंबर यहाँ पे आपको एक्सपोजर मिल जाता है, जो हमने ऑलरेडी इसको कवर कर दिया है। आईएसओ मिल जाता है, इसको भी हमने यहाँ पे कवर कर दिया है। यहाँ पे आपको स्टडी मोड मिल जाता है, जिसमें आपको स्टेबलाइजेशन वगैरह मिल जाएगा फोटो में। सॉफ्ट स्किन इफेक्ट मिल जाता है, जो हम आगे आपको सैंपल्स भी दिखाएंगे इसका कि ये किस तरह से काम करता है। ये मीडियम, लो, हाई तीनों पे रहता है ये। उसके बाद यहाँ पे वाइट बैलेंस मिल जाता है, जिसमें आप अलग-अलग तरह के वाइट बैलेंस रख सकते हैं, जैसे कि वार्म चाहिए, कूल चाहिए। ये सारे फंक्शन जिस तरह से पहले के स्मार्टफोन में आते थे वो सब आपको यहाँ पे देखने के लिए इजीली मिल जाता है। उसके बाद यहाँ से आपको क्रिएटिव स्टाइल मिल जाता है, जिसमें आप अलग-अलग टोन रख सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे स्टैंडर्ड है, विविड है, पोर्ट्रेट है, लैंडस्केप है और भी बहुत सारा चीज़ है जो यहाँ पे आप सेट कर सकते हैं। हमने विविड पे करके सेट करके रखा है। पिक्चर प्रोफाइल, यहाँ पे आप जो है पी वन से लेकर के पी टेन तक इस्तेमाल कर सकते हैं, जिसमें सिचुएशन वगैरह अपने से सेट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ से आपको प्रोग्राम मोड मिल जाता है। बेसिकली यहाँ पे आप कैमरा का मोड चेंज कर सकते हैं, जैसे कि आपको फोटो लेना है तो फोटो पे रख सकते हैं, वीडियो लेना है तो वीडियो पे रख सकते हैं, पोर्ट्रेट लेना है पोर्ट्रेट पे रख सकते हैं, पैनोरमा शॉट लेना है तो उस पर रख सकते हैं। यही है यहाँ पे, ये एक तरह से मोड है। तो पहले हम इंडोर का फोटो सैंपल्स, वीडियो सैंपल्स दिखाएंगे, उसके बाद हम आउटडोर का दिखाएंगे। धीरज रखिएगा, बहुत सैंपल हम आपको इसमें दिखाने वाले हैं, पूरा क्लियर करके ही आपको जाना है। तो यहाँ पे हमने एक फ़ोटो ले लिया है, तो कुछ इस तरह से ये फ़ोटो आपको देखने के लिए मिलता है, जो ये फुल्ली ऑटोमेटिक है। और यहाँ पे बस खाली एक्सपोजर को जो है पॉइंट सेवन लिया था हमने। और जूमिंग की बात करें तो इसमें मैक्सिमम आप जो है फिफ्टी एम एम यानी टू एक्स तक ऑप्टिकल जूम कर सकते हैं, जिसमें किसी भी तरह का क्वालिटी लॉस नहीं होता है। और ये जो फोटो आप देख रहे हैं ये हमने मैक्सिमम जूम करके लिया है। तो इसको आप जूम करेंगे तो ऐसा नहीं कि स्मार्टफोन के जैसा ये इसका क्वालिटी लॉस हो जाएगा, क्वालिटी एकदम सेम रहता है। जैसे आप नॉर्मल 16 एम एम पे फोटो लेंगे ठीक उसी तरह से मैक्सिमम जूमिंग पे भी रहता है। तो ये सारे फोटो जो देख रहे हैं ये हमने इंडोर में लिया है, तो आपको कुछ ऐसा मिल जाएगा। हमने इसमें प्राइम लेंस का भी इस्तेमाल किया है। तो ये जो फोटो आप देख रहे हैं ये हमने प्राइम लेंस में लिया है। प्राइम लेंस का फोटो में बैकग्राउंड ज़्यादा ब्लर होता है, ये आप, आपको भी मालूम है। फोटो में आप जो है फाइल फॉर्मेट की बात करें तो यहाँ पे तीन फॉर्मेट ले सकते हैं, जैसे कि रॉ ले सकते हैं, रॉ एंड जेपीजी ले सकते हैं और जेपीजी ले सकते हैं। उसके बाद जेपीजी क्वालिटी जो होता है उसमें स्टैंडर्ड होता है, एक फाइन होता है, एक एक्स्ट्रा फाइन होता है। स्टैंडर्ड की बात करें तो ये जो है मीडियम फोटो ला करके आपको दे देगा। फाइन में थोड़ा सा उससे अच्छा होता है, एक्स्ट्रा फाइन में उससे अच्छा होता है। तो यहाँ पे कुछ फ़ोटो सैंपल्स हैं जो हमने अलग अलग लिया है। जैसे कि यहाँ पे हमने पहले स्टैंडर्ड में लिया था, फिर फाइन में लिया था, उसके बाद एक्स्ट्रा फाइन में लिया था। तो कितना एमबी ले रहा है आप देख सकते हैं, चार एमबी के आसपास में आपको स्टैंडर्ड मिलेगा, छः एमबी के आसपास में जो है आपको करीब करीब ये फाइन मिलेगा, एक्स्ट्रा फाइन में तेरह एमबी के आसपास लेगा। तो ये फोटो का एग्जाम्पल देखने के बाद आपको पता चल जाएगा कि किस मोड में कितना एमबी आपका लेने वाला है ये। हालांकि जब आप स्क्रीन पे देखेंगे, छोटे स्क्रीन पे, तो आपको बिल्कुल पता नहीं चलेगा कि फाइन में, स्टैंडर्ड में और सुपर फाइन में या एक्स्ट्रा फाइन में क्या अंतर है, बिल्कुल आपको पता नहीं चलेगा। जब तक आप बड़े स्क्रीन पे नहीं देखेंगे तब तक आपको स्टैंडर्ड, फाइन, एक्स्ट्रा फाइन में आपको डिफरेंस पता नहीं चलेगा। अगर आप कैमरा रेशियो को चेंज करेंगे तो यहाँ पे जो मेगापिक्सल है उसमें भी आपको डिफरेंस देखने के लिए लगेगा। सिक्सटीन इस टू नाइन रेशियो में यहाँ पे बीस मेगापिक्सल काम करता है। अगर यही रेशियो को हम चेंज कर दें, जैसे कि अभी सिक्सटीन इस टू नाइन रेशियो है, देख लीजिए यहाँ पे, अब इसको हम चाह रहे हैं कि मैक्सिमम रखते हैं, थ्री इस टू टू रखते हैं। थ्री इस टू टू में आप देख सकते हैं यहाँ पे मैक्सिमम चौबीस एम बी का इस्तेमाल होता है। तो यही रेशियो आप रखिएगा, सबसे बेस्ट फोटो आपको देखने के लिए मिलेगा। डिस्प्ले की बात करें तो यहाँ पे डिस्प्ले में देखिए फुल्ली टच स्क्रीन तो नहीं है, लेकिन इसमें कुछ कुछ काम आप टच स्क्रीन से कर सकते हैं। जैसे कि आप टच फोकस का काम कर सकते हैं, और अगर आपको फ़ोटो जूम करना हो तो उसको भी आप जूम कर सकते हैं, लेकिन आप फुल्ली इसको ऑपरेट नहीं कर सकते हैं। और देखिए फुल्ली ऑपरेट करने की कोई आवश्यकता भी नहीं है, काफ़ी इजी टू यूज़ है, तो उसमें उतना ये फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो डिस्प्ले जो है रोटेट हो जाता है, जो काफ़ी अच्छा है कि जब आप वीडियो करेंगे तो अपना फेस भी आप देख सकते हैं। जूमिंग की बात करें तो यहाँ पे तीन टाइप का जूमिंग आपको मिल जाता है, जो आप बटन से कर सकते हैं। लेंस में आपको यहाँ से करने का ऑप्शन मिल जाता है और एक यहाँ से मिल जाता है, मतलब तीन टाइप से आप जूम कर सकते हैं इसमें। वीडियो रिकॉर्डिंग फॉर्मेट की बात करें तो इसमें आपको बहुत सारे वीडियो रिकॉर्डिंग का फॉर्मेट मिल जाता है, लेकिन बेसिकली इसमें दो ही फॉर्मेट आपको इसमें काम आने वाला है, जैसे कि एक है फुल एचडी, एक है फोर के। लेकिन फुल एचडी में बहुत सारा फॉर्मेट है, फोर के में दो फॉर्मेट है। तो अभी ये जो सैंपल आप देख रहे हैं ये हम फुल एचडी में 25 फ्रेम पर सेकंड और 50 एमबी पर सेकंड वाला रिकॉर्डिंग कर रहे हैं। लेकिन पूरा फॉर्मेट की बात करें तो फुल एचडी में आपको सिक्स फॉर्मेट मिल जाता है। तो यहाँ पे जो आप लेफ्ट साइड वाला देख रहे हैं ये है फ्रेम पर सेकंड, जैसे कि 50, 50, 25, 25, 100, 100, ये सारे जो है ये फुल एचडी का फ्रेम पर सेकंड है। और राइट साइड वाले जो आप देख रहे हैं ये टोटल जो है एमबीपीएस है, जैसे कि इतना फ्रेम में कितना बीट्स रहेगा और उसी के हिसाब से आपको वीडियो आउटपुट देखने के लिए मिलता है, जो कि 4K में ये मैक्सिमम जो है 25 फ्रेम पर सेकंड 100 MB पर सेकंड के हिसाब से आप रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए हमने एक मिनट का रिकॉर्डिंग किया है, वो भी आठ फॉर्मेट में, जो कि आप यहाँ पे स्क्रीन पे देख सकते हैं। और मिनिमम जो है इसका 25 फ्रेम पर सेकंड का 16 MB पर सेकंड वाला वीडियो जो है एक मिनट में एक सौ बत्तीस एमबी आया है। और मैक्सिमम की बात करें 4K में तो यहाँ पे 736 एमबी आया है। तो एक मिनट में कितना लेगा डाटा, यहाँ पे सारा हमने रिकॉर्डिंग करके आपको यहाँ पे अच्छे तरीके से समझाने का कोशिश किया है। तो आप एक अंदाज़ा लगा लेंगे कि किस फॉर्मेट में आप रिकॉर्डिंग करेंगे तो सबसे बेस्ट क्वालिटी मिलेगा।
ये जो video आप देख रहे हैं ये हम 4K में रिकॉर्डिंग कर रहे हैं इसी sony ZV-E10 से, और यहाँ पे जो रिकॉर्डिंग हो रहा है वो ट्वेंटी फाइव फ्रेम पर सेकेंड और हंड्रेड एम बी पर सेकेंड के हिसाब से इसको हम रिकॉर्डिंग कर रहे हैं, जो इसका मैक्सिमम है। तो ये video जो रिकॉर्डिंग होता है ये सिक्स के में रिकॉर्डिंग होता है, लेकिन आपको फोर के में ये कन्वर्ट करके देता है। तो यहाँ पे कोई भी तरह का आपको क्वालिटी में कॉम्प्रोमाइजेशन देखने के लिए नहीं मिलता है। और सबसे अच्छी चीज़ इसमें ये लगता है कि यहाँ पे किसी भी तरह का आपको इसमें क्रॉपिंग देखने के लिए नहीं मिलेगा। तो ये मुझे काफ़ी अच्छा लगा इसका। और बाकी इसका जो ब्लरिंग इफेक्ट है वो कैसा है, ये हम किट लेंस का इस्तेमाल कर रहे हैं। तो किट लेंस में कुछ इस तरह से आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलता है।
इसमें स्किन सॉफ्ट का एक आपको फीचर्स मिल जाता है, जैसे कि स्किन पे थोड़ा सॉफ्टनेस आ जाए, थोड़ा सा स्मूथनेस आ जाए, तो वो क्या होता है कि आपका जो ब्यूटिफिकेशन होता है स्किन का वो ये बढ़ा करके देता है। यहाँ पे जो अभी आप सैम्पल्स देख रहे हैं, इसी फीचर्स को हम एनेबल करके लिए हैं। और इसमें आपको तीन सेटिंग्स मिलता है, एक लो मिलता है, एक हाई मिलता है, एक मीडियम मिलता है। तो मीडियम पे नॉर्मल रहेगा, लो पे थोड़ा सा कम रहता है, हाई पे ये आप जो सैंपल देख रहे हैं ये हाई पे है। तो हाई पे जब कर देंगे तो कुछ ऐसा सैंपल आपको इसमें देखने के लिए मिलेगा। ये जो हमारे पास लेंस है ये किट लेंस है। और एक चीज़ अच्छा ये लगता है, खूबसूरती ये बढ़ा देता है कि रिकॉर्डिंग जब होगा तो ये आप लाइट देख रहे हो ना, ये लाइट ऑटोमेटिक ऑन हो जाता है। और यहाँ पे ये भी चीज़ जो है साइड बॉर्डर जो देख रहे हैं, इससे भी पता चलता है कि रिकॉर्डिंग किस तरह से हो रहा है। अभी हम कैमरा को पास में लेकर के गए हैं तो ऑटो फोकस इसका देख लीजिए कितना अच्छा से काम कर रहा है। इसमें एक प्रोडक्ट शोकेस का ऑप्शन है। अगर आप किसी प्रोडक्ट को शो करना चाहते हैं, जैसे कि आप यूट्यूबर है, कोई प्रोडक्ट का रिव्यू करते हैं, तो छोटा से छोटा चीज़ या बड़ा से बड़ा चीज़ ले जाएंगे तो काफ़ी ईजिली जो है उसको ये डिटेक्ट करके ऑटो फोकस में ले लेता है। एग्जाम्पल हम आपको दिखाते हैं, एकदम छोटा छोटा चीज़ हम दिखाने का कोशिश करेंगे। जैसे ये जो है विंड स्क्रीन देख लीजिए कितना फास्ट काम कर रहा है। अगर इसको हम यहाँ पे भी रखें फिर भी काम करेगा, क्योंकि अभी फर्स्ट प्रायोरिटी जो है इसको देगा, क्योंकि आ, यहाँ पे प्रोडक्ट शोकेस ऑन है तो फेस को अभी नहीं देगा। फेस को भी आप कर सकते हैं, आँख वाला जो ऑटो फोकस होता है, आई ट्रैकिंग ऑटो फोकस, उसको भी आप कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख लीजिए किस तरह से ये आई ट्रैकिंग कर रहा है और फोकस जो है काफ़ी अच्छा आपको इसमें देखने के लिए मिलेगा।
ये देखिए, हल्का सा भी आँख अगर दिखेगा तो ये तुरंत जो है आँख पे फोकस करना चालू कर देता है। तो फोकसिंग में आपको कोई भी यहाँ पे प्रॉब्लम नहीं होने वाला है। तो अभी हम वाल से काफ़ी पास में हैं, तो इतना ही आपको इसमें देखने के लिए मिलता है बैकग्राउंड ब्लर। जैसे करीब जाएंगे तो बैकग्राउंड जाहिर सी बात है ऑटोमेटिकली ब्लर होने लगता है। इसमें एक चीज़ और है कि जैसे कि P one, P two, P three आपको इसी तरह से करते करते जो है पी टेन तक है। तो वो ये है कि picture one, picture two, picture three, picture four ऐसे ही करके आपको पिक्चर टेन तक इसमें देखने के लिए मिलता है। और पिक्चर वन में भी आपको बहुत सारा ऑप्शंस मिल जाता है, जैसे कि आप गामा को एस लॉग वन में रखना चाहते हैं या S log two, S log three में रखना चाहते हैं, वहाँ से आप अपने हिसाब से सेचुरेशन को बढ़ा सकते हैं। सेचुरेशन मतलब जैसे कि कलर जैसे कि आप आ, कम कर सकते हैं, ज़्यादा कर सकते हैं, उसमें माइनस करने का ऑप्शन या प्लस करने का ऑप्शन मिलता है। तो ये जो video आप देख रहे हैं ये हम 25 फ्रेम पर सेकंड के हिसाब से रिकॉर्डिंग कर रहे हैं, 16 एमबी पर सेकंड के हिसाब से, जो कि इसका मिनिमम क्वालिटी है। मतलब सबसे लो क्वालिटी अगर इस कैमरा से आप रिकॉर्डिंग कर सकते हैं तो वह है कि फुल एचडी में 25 फ्रेम पर सेकंड का 16 एमबी पर सेकंड वाला, जो कि ये आपके सामने है। और यहाँ पे इतना क्वालिटी है कि एक स्मार्टफोन का अगर कैमरा देखा जाए तो उसके हिसाब से काफ़ी अच्छा है। बैटरी बैकअप की बात करें तो यहाँ पे बैटरी बैकअप आपको काफ़ी अच्छा खासा देखने के लिए मिलेगा। अब फुल एचडी में अगर रिकॉर्डिंग करते हैं, जैसे कि मान लीजिए कि फुल एचडी में 25 फ्रेम पर सेकंड का 100 एम बी पी एस वाला, तो आपको 80 से 90 मिनट के आसपास इसका बैटरी बैकअप देखने के लिए मिलेगा, जो कि काफ़ी अच्छा बैटरी बैकअप है। अगर आप फुल एचडी में रिकॉर्डिंग करेंगे तो ड्यूरेशन आपका बैटरी बैकअप का बढ़ते चला जाएगा। आप फोटो की बात करें तो फोटो यहाँ पे मैक्सिमम आप साढ़े चार सौ के आसपास सिंगल चार्ज में आप फोटो ले सकते हैं। अगर इसका बैटरी अगर अलग से आपको परचेज करना है तो डिजिटेक का एक बैटरी आता है जो हज़ार रुपये में काफ़ी आसानी से देखने के लिए मिल जाएगा। लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ से आप इसको खरीद सकते हैं। तो ब्लॉगिंग करेंगे तो आपको कुछ इस तरह से यहाँ पे ब्लॉगिंग देखने के लिए मिलता है। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ हम आपको बता दें कि होता क्या है कि बैकग्राउंड जो होता है वो काफ़ी सेक करता है, इसका स्टेबलाइजेशन उतना अच्छा नहीं है। जो चीज़ है मैं आपको क्लियर करके बता दूंगा, क्योंकि स्टेबलाइजेशन अच्छा रहता तो मैं ज़रूर बताता। ऑटो फोकस आपको काफ़ी लाजवाब कर देगा, जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हैं, बहुत बेहतरीन ऑटो फोकस इसका काम करता है। और एक्सपोजर यहाँ पे अगर आपको ज़्यादा लगे तो आप अपने हिसाब से उसको रख लें। तो जैसा कि इतना एक्सपोजर मेरे को लग रहा है कि काफ़ी है। ये देखिए ऑटो फोकस में किसी भी तरह का प्रॉब्लम नहीं होता है। ये देखो काफ़ी अच्छा काम करता है।
तो अब समय हो गया है इसका प्राइम लेंस का। प्राइम लेंस से फ़ायदा ये होता है कि आप अगर जैसे कि मान लो कि बैकग्राउंड को ब्लर चाहते हो तो वो प्राइम लेंस का काम होता है। और प्राइम लेंस से एक और फ़ायदा है कि जैसे कि लो लाइट है, जैसे कि आपका video में जैसे कि उतना लाइट नहीं है, फिर वो प्राइम लेंस वहाँ पे जादू करता है, उसे भी लगा करके हम देखते हैं, लेकिन यहाँ पे कैमरा को बहुत पीछे ले जाना पड़ेगा। तो देखिए अभी यहाँ पे लाइटिंग का कंडीशन सेम है। सेम लाइटिंग कंडीशन में यहाँ पे जो इसका एक्सपोजर है वो आप देख सकते हैं किस तरह से। ये प्राइम लेंस है, 1.8 अपर्चर पे ये फिक्स होता है, ये चीज़ आपको भी पता है, ये 50 mm पे भी फिक्स होता है। तो यहाँ पे इसका क्वालिटी देख लो, जूमिंग आप देख रहे हो ना कि मतलब जूमिंग बोलो सॉरी, बैकग्राउंड ब्लर आपको काफ़ी अच्छा मिलेगा। ये प्रोडक्ट शोकेस को हमने ऑन करके रखा है। कोई भी प्रोडक्ट को अगर हम लेकर के इसके सामने में आते हैं तो बैकग्राउंड को बिल्कुल से भूल जाता है, अलविदा कर देता है उसको। तो यहाँ पे क्वालिटी जो है प्राइम लेंस का बेहतर निकल के आता है। दिक्कत प्राइम लेंस के साथ में ये होता है, दिक्कत नहीं है एक्चुअली, इतना एडजस्ट करना पड़ता है। एडजस्ट ये करना पड़ता है कि कैमरा का जो ट्राइपॉड होता है एकदम पीछे लेकर भागना पड़ता है। तो अभी हम उतना दूर रखे हैं, फिर भी यहाँ पे देख सकते हैं ज़्यादा वाइट नहीं है ये, मतलब थोड़ा सा कम वाइट है, बैकग्राउंड ज़्यादा दूर में नहीं है, थोड़ा सा डिस्टेंस रहना चाहिए, हल्का सा भी डिस्टेंस रहेगा तो काफ़ी अच्छा खासा आप इसे कर सकते हैं। फिर भी हम एडजस्ट करके आपके लिए हम ज़रूर बताएंगे। आ, तो आप कुछ इस तरह से इस पे बैठ के काफ़ी आसानी से video को बना सकते हैं प्राइम लेंस से, और क्वालिटी जो है इतना ज़बरदस्त है, आप डिस्प्ले पे देख करके ही अंदाज़ा लगा सकते हैं।
स्लो मोशन की बात करें तो यहाँ से डायरेक्ट एस एंड क्यू बटन को ओपन से आपको प्रेस करना होगा। प्रेस करने के बाद यहाँ पे 100 फ्रेम पर सेकंड का video ओपन हो जाएगा। इसमें माइक्रोफोन बंद रहेगा, फोर एक्स का स्लो रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो सैंपल आप देख रहे हैं ये स्लो मोशन का ही सैंपल्स है और ये 720 पिक्सल में मैक्सिमम रिकॉर्डिंग करता है। लेकिन यहाँ पे क्वालिटी आप देख लीजिए, किसी भी तरह का ग्रेन्स आपको इसमें देखने के लिए नहीं मिलता है। और एक जो स्मार्टफोन का 720 पिक्सल होता है उससे कहीं बेहतर आपको इसमें देखने के लिए मिल जाता है। और डिपेंड करता है क्वालिटी लेंस के ऊपर। अगर किट लेंस का इस्तेमाल करेंगे तो थोड़ा कम आपको क्वालिटी देखने के लिए मिलेगा, प्राइम लेंस का यूज़ करेंगे तो ज़्यादा आपको क्वालिटी देखने के लिए मिलेगा। इसमें photography की बात करें तो यहाँ पे अभी हम करंटली प्राइम लेंस का यूज़ कर रहे हैं और प्राइम लेंस में फ़ोटो जो आता है आपको बहुत ही खुश कर देगा फ़ोटो, क्योंकि यहाँ पे एडिटिंग नहीं भी करेंगे तो फ़ोटो इतना अच्छा आता है कि डायरेक्टली इसको अपने कैमरा से फ़ोटो लेकर के इंस्टाग्राम पे पोस्ट कर सकते हैं। अगर आपको एडिटिंग करना पसंद है तो आप एडिटिंग करके भी इसको डाल सकते हैं और एडिटिंग कर देंगे तो ये फ़ोटो और भी ज़बरदस्त देखने में लगेगा। लेकिन मुझे नहीं लगता है कि इसमें एडिटिंग करने का कोई आवश्यकता और है। और डिफोकस मोड को ऑन करके अगर आप फ़ोटो लेते हैं तो बैकग्राउंड जो है थोड़ा सा और ज़्यादा ब्लर हो जाता है। तो ये यहाँ पे फ़ायदा है कि डी फोकस को आप ऑन करके फ़ोटो लेंगे तो बैकग्राउंड आपको और अच्छा खासा ब्लर देखने के लिए मिलता है। डायरेक्ट सनलाइट में अगर फोटो लेते हैं तो डिस्प्ले का ब्राइटनेस थोड़ा सा आपको कम लग सकता है इसका, लेकिन कैमरा में इतना ही ब्राइटनेस होता है, इससे ज़्यादा नहीं होता है। जितने भी कैमरा होता है सब में ज़्यादा ब्राइटनेस नहीं होता है। तो नेचर चीज़ का फोटो लेंगे तो कुछ इस तरह से आएगा। तो अभी यहाँ पे हम फोर के में रिकॉर्डिंग कर रहे हैं जो कि 25 फ्रेम पर सेकंड पे मैक्सिमम है, लेकिन यहाँ पे एम बी पी एस जो है वो है सिक्सटी एम बी पर सेकंड के हिसाब से रिकॉर्डिंग कर रहे हैं। क्वालिटी काफ़ी अच्छा आता है। और यहाँ पे अभी हम किट लेंस का इस्तेमाल कर रहे हैं, तो किट लेंस में भी यहाँ पे डी फोकस का हमने इस्तेमाल किया है और कलर करेक्शन करके भी यहाँ पे हमने दिखाया है, तो आपको डिफरेंस पता चल रहा होगा। तो चलिए इसका हम वीडियो का सैम्पल्स दिखाते हैं, जो कि किट लेंस का भी है और प्राइम लेंस का भी है।
स्टडी ऑन स्टडी ऑफ का एक फीचर्स मिल जाता है, जिसको आप इनेबल करेंगे तो थोड़ा सा आपको ज़्यादा स्टेबलाइजेशन मिलेगा, और अगर ऑफ रखेंगे तो कुछ ऐसा आपको देखने के लिए इसमें मिलेगा। तो अभी ये ऑफ है, तो दौड़ने के बाद में यहाँ पे कैसा है आप देख सकते हैं। यही वीडियो को हम जो है स्टेबलाइजेशन यानी स्टडी मोड को ऑन करके हम दिखाते हैं आपको। तो अब यहाँ पे हम स्टडी मोड को ऑन कर दिए हैं और video में कुछ थोड़ा सा भी अंदर आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा। आ, लेकिन देखिए इस कैमरा में एक चीज़ हमने नोटिस किया है कि आपको बहुत ज़्यादा स्टेबलाइजेशन तो नहीं मिलेगा, लेकिन क्वालिटी आपको बहुत अच्छा मिल जाएगा। तो यहाँ पे ऑन है तो थोड़ा सा जो है पहले से बेहतर है। और हम दौड़ के दिखाते हैं अभी। तो दौड़ने के बाद में कैसा लगा आपको, आप ज़रूर बताना मुझे।
इसमें आपको कंटिन्यूअस फ़ोटो लेने का ऑप्शंस मिल जाता है, जिसमें आप medium, low, high, high plus चारों ऑप्शंस पे ले सकते हैं।
हम्म।
तो देखिए ओवरऑल जो इसका मुझे परफॉर्मेंस लगा है इस कैमरा का काफ़ी अच्छा लगा है, फोटोग्राफी में भी, वीडियोग्राफी में भी, और किट लेंस में भी काफ़ी अच्छा काम करता है। अगर किट लेंस में आप डीफोकस का इस्तेमाल करके फ़ोटो या video लेंगे तो वहाँ पे काफ़ी अच्छा फ़ोटो या video देखने के लिए आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पे फ़ोटो आप देख सकते हैं जिसमें हम प्राइम लेंस का भी यूज किए हैं और किट लेंस का भी इस्तेमाल किए हैं, तो दोनों में काफ़ी अच्छा फ़ोटो आ जाता है। आप अगर जूम करके भी फ़ोटो लेंगे, जैसे कि फाइव एक्स का फ़ोटो लेंगे, वहाँ पर भी किसी भी तरह का प्रॉब्लम नहीं आता है। ये इवनिंग का फ़ोटो है जो लो लाइट आप कह सकते हैं, तो लो लाइट में भी काफ़ी अच्छा काम करता है। रात में भी आप फोटो लेंगे तो रात में किसी भी तरह के यहाँ पे नॉइज़ देखने के लिए नहीं मिलेगा आपको, और काफ़ी अच्छा खासा आप रात में भी फ़ोटो इससे ले सकते हैं। जैसा कि इंडिया गेट का ये फ़ोटो आप देखिए, कहीं पे भी आपको इसमें नॉइज़ देखने के लिए नहीं मिलेगा, और ये बिल्कुल रात का फ़ोटो है,
बिल्कुल डार्क रूम है। अभी हम आपको स्मार्टफोन से दिखाते हैं इसका क्वालिटी। पहले तो हम ये देखिए, स्मार्टफोन का जो लाइट होता है उससे फेस देखिए पहले मेरा, यहाँ पे बत्तीस हज़ार के आसपास आईएसओ को हमने रखा है और एक्सपोजर को प्लस टू पे रखा है।
तो सारा चीज़ हो जाने के बाद में आपको एक काम करना होगा लास्ट में कि इस कैमरा से जो है video अपने फ़ोन में लेना होगा या लैपटॉप में लेना होगा। तो टाइप सी डेटा केबल को लगाना है अपने कैमरा में और लैपटॉप में, और अपने सारे डाटा को डेट वाइज यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाता है। जिस डेट का भी आपको डाटा चाहिए उसको आप कॉपी कर सकते हैं। तो अगर आपको स्मार्टफोन में इसको ट्रांसफ़र करना है तो उसके लिए आपको एक कार्ड रीडर परचेज करना पड़ेगा, और कार्ड रीडर का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप वहाँ से खरीद सकते हैं। और कार्ड रीडर लगा करके ओटीजी ऑन करके काफ़ी आसानी से जितना भी फ़ोटो या video है आप अपने स्मार्टफोन में उसको ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो करीब करीब आधा घंटा का हमने video को लगभग बना दिया है, लेकिन इसमें भी बहुत सारा चीज़ को हम कैप्चर नहीं किए हैं। जैसे कि ब्लॉगिंग करेंगे तो आपको ये कैसा मिलेगा, आ, लो लाइट में और भी मुझे लगता था कि सैम्पल्स दिखाना चाहिए था, लेकिन video ऑलरेडी बहुत लंबा हो गया है।
इस कैमरा का जितना भी video बन सके उतना भी video बनाऊंगा, क्योंकि हिंदी में इसका बहुत कम video अवेलेबल है।
खास करके इसका जो सेटिंग्स है, इसका जो सैम्पल्स है, क्वालिटी है, कैसे यूज करना है, बहुत कम लोगों ने इसको हिंदी में छोड़ा है। तो हिंदी में इसका बहुत सारा video हम अपलोड करने वाले हैं। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और जो जो आपको लगता है कि video इसका बनना चाहिए, आप कमेंट सेक्शन में एक बार बोलना, मैं video ज़रूर बना करके दे दूंगा। थोड़ा सा डिले होगा, दो तीन दिन, चार दिन, पाँच दिन, एक हफ्ता भी लग सकता है, लेकिन video आपको ज़रूर मिल जाएगा।